नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है 1 April 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कौन कौन से आर्टिकल हम डिस्कस करने वाले हैं, मेंस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट आर्टिकल है उसे डिस्कस करेंगे। ये आपको Telegram चैनल में मिल जाएंगे और प्रीलिम वाले इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। मेंस के पर्सपेक्टिव से कौन कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, पहला है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के बारे में, दूसरा जो आर्टिकल है आसपा के बारे में, इसे हम इसमें डिस्कस करेंगे क्योंकि ये प्रीलिम में भी महत्वपूर्ण है। तीसरा जो आर्टिकल है वो यूएस के द्वारा कुछ टिप्पणी की गई है, केजरीवाल जी को अरेस्ट कर लिया गया, इससे संबंधित वेस्टर्न कंट्री बार बार टिप्पणी कर रही है, इससे संबंधित है। नेक्स्ट जो आर्टिकल, ये प्रीलिम का आर्टिकल है, आईसीजीएस से संबंधित आर्टिकल है, पीआईबी का एक न्यूज़ था तो इसको हम इस लेक्चर में देखेंगे। उसके बाद में जो आर्टिकल है वो चाइवा, चाइना और ताइवान से संबंधित है, ये मेंस के लिए महत्वपूर्ण है तो ये आपको Telegram चैनल में मिल जाएगा। फिर ए आई सी के ए एस आई के सर्वे से संबंधित आर्टिकल है और उसके बाद में रोहिंग्या से संबंधित आर्टिकल है। ये तो आर्टिकल महत्वपूर्ण थे। अब प्रीलिम वाले हैं उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला जो हमारा आर्टिकल है वो आसपा के बारे में। आसपा मेंस और प्रीलिम दोनों के लिए महत्वपूर्ण हो जाता है, तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला आसपा यानी कि armed forces special power act. सबसे पहले आसपा ये न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में इसलिए है कि अभी जम्मू कश्मीर से सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इसे रिवोक करने की योजना बनाई जा रही है, या सेंट्रल गवर्नमेंट विचार कर रही है कि आसपा को है वो जम्मू कश्मीर कश्मीर से हटा दिया जाए या रिवोक कर दिया जाए। तो ये तो थी न्यूज़। न्यूज़ तो इतनी महत्वपूर्ण है नहीं कि सेंट्रल गवर्नमेंट हटा दे नहीं हटा दे, इस पर क्वेश्चन बनता नहीं है। पहले तो हम इसका बैकग्राउंड देख लेते हैं। बैकग्राउंड हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि आसपा को क्यों लाया गया था। आसपा को ब्रिटिश एरा में लाया गया था। भारत में एक क्विट इंडिया मूवमेंट यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था। आंदोलन को याद रखना, कौन से आंदोलन के दौरान आसपा को लाया गया था, तो भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था उस दौरान, तब आसपा को लाया गया था। क्यों लाया गया था? इसको दबाने के लिए। भारत छोड़ो आंदोलन है उसको दबाने के लिए, क्योंकि ब्रिटिशर नहीं चाह रहे थे कि इस प्रकार के आंदोलन हमारे खिलाफ हो, तो उनको दबाने के लिए ये एक्ट लाया गया था। कब लाया गया था? उन्नीस सौ सैंतालीस में लाया गया था, एक अध्यादेश के माध्यम से। अध्यादेश क्या होता है? अध्यादेश जिसे इंग्लिश में ऑर्डिनेंस कहा जाता था, कहा जाता है, और अभी अध्यादेश है वो राष्ट्रपति द्वारा जारी किया जाता है, और उस टाइम में जो अध्यादेश जारी किया जाता था वो गवर्नर द्वारा जारी किया जाता है। इसमें क्या होता है, अध्यादेश या ऑर्डिनेंस में इसकी जो पावर होती है ना वो किसी अधिनियम के समान ही होती है। जितनी पावर अधिनियम या एक्ट में होती है उतनी पावर है वो अध्यादेश में ही होती है। बट इसका फर्क क्या है कि अध्यादेश को कुछ टाइम के बाद में आपको एक्ट या अधिनियम के माध्यम से वैलिड करना होगा। एक बार राष्ट्रपति ने अध्यादेश जारी कर दिया, अध्यादेश मतलब राष्ट्रपति ने आदेश दे दिया कि छः महीने तक हम जारी कर रहे हैं, ये काम होना चाहिए, तो छः महीने तक तो वो चलेगा। छः महीने के बाद में अगर कोई एक्ट है संसद द्वारा पारित नहीं होता है तो वो अध्यादेश खारिज हो जाएगा। तो शक्ति तो बराबर है, पावर तो बराबर है, काम भी बराबर होगा, बट छः महीने बाद में उसे वैलिड बनाने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट को संसद के थ्रू एक एक्ट पारित करना होगा, एक अधिनियम पारित करना होगा, तभी अध्यादेश से वो आगे चलेगा। तो ये जो है ना armed forces special power act AFSPA, इसे अध्यादेश के द्वारा इसे उन्नीस सौ सैंतालीस में लाया गया था। बाद में उन्नीस सौ अड़तालीस में एक अधिनियम बना दिया गया और फाइनली उन्नीस सौ अट्ठावन में पहली बार इसे जो पूर्वोत्तर भारत है, नॉर्थ ईस्ट है, उसमें लागू किया गया था। तो कब पहली बार कब लागू किया गया था? उन्नीस सौ अट्ठावन में पहली बार इसे लागू किया गया था। उस टाइम में जो इसका नाम था ना वो एम Armed forces special power act AFSPA उसका नाम नहीं था, उस टाइम में उसका नाम था armed forces Assam and Manipur special power act, इसका नाम था वो अलग था, उसके बीच में असम और मणिपुर था, बिकॉज कि इसे लागू भी वहाँ किया गया था। वहाँ पर भारत विरोधी गतिविधियाँ बहुत ज़्यादा थी, नक्सलाइट जो मूवमेंट थी वो ज़्यादा थी, उन्हें दबाने के लिए इस एक्ट को लागू किया गया था। तो इसका नाम भी यही था, armed forces Assam and Manipur special power act 1958, ये इसका नाम था। अब इसका एम क्या था उस टाइम में? एम यही था, अशांत क्षेत्रों में बिना वारंट के इसे जारी किया जाता था और इसी के थ्रू है वो आर्म्ड फोर्सेस है वो सर्च कर सकती है, सीज कर सकती है। जो आर्म्ड फोर्सेस होती है, आर्म्ड फोर्सेस मतलब मिलिट्री है, आर्मी है, उनके पास में स्पेशल पावर आ जाती है, निरंकुश शक्ति आ जाती है, वो किसी को भी सीज कर सकती है, किसी भी घर के सर्च वारंट कर सकती है, फायरिंग कर सकती है, शूट कर सकती है, इस प्रकार की शक्ति आ जाती है आर्म्ड फोर्सेस के पास में। अभी किन किन राज्यों में आसपा लगाया गया है? अभी है असम में, नागालैंड में, मणिपुर और अरुणाचल प्रदेश, इन राज्यों में आसपा लगाया गया है। पहले त्रिपुरा में था, 2015 में त्रिपुरा से हटा दिया गया आसपा, और अभी जम्मू कश्मीर से भी आसपा को हटाए जाने की बात चल रही है। अब आसपा लागू होने के बाद में क्या क्या पावर है वो स्पेशल मिल जाती है आर्म्ड फोर्सेस को, है ना। आसपा को लागू कर दिया, उसके बाद में जो आर्मी होती है उनके पास में क्या विशेष पावर मिल जाती है तो उसके बारे में देख लेते हैं। इसके लागू होने के बाद में कुछ विशेष पावर मिलती है, जैसे कि इस एक्ट का उल्लंघन किया, जो ये अधिनियम है उसका अगर कोई व्यक्ति उल्लंघन करता है तो डायरेक्ट उसे गोली मार दी जा सकती है, कोई वार्निंग नहीं दी जाएगी। अगर कोई व्यक्ति इसका उल्लंघन करेगा तो उसे डायरेक्ट शूट किया जा सकता है। साथ ही साथ में रीजनेबल सस्पेंशन, अगर उचित संदेह है, किसी व्यक्ति पर संदेह है कि भाई ऐसे नहीं तो रैंडम संदेह होगा वो नहीं, कुछ कारण भी होने चाहिए, कुछ लॉजिकल कारण भी होने चाहिए। रीजनेबल, इसका मतलब होता है रीजनेबल सस्पेंशन, यानी कि उचित संदेह के आधार पर व्यक्ति को है ना गिरफ्तार किया जा सकता है। कोई आपको वार्निंग नहीं देनी है, कोई वारंट नहीं देना है। अगर आर्म्ड फोर्सेस को लगता है कि इस व्यक्ति पर हमें संदेह है तो उस संदेह के आधार पर उसे गिरफ्तार किया जा सकता है, उसके घर की तलाशी ले ली जा सकती है। और ऐसी जगह है जो लगता है आर्म्ड फोर्सेस को ये खतरनाक है, यहाँ से अटैक वगैरह होगी, तो ऐसी जगह को डिस्ट्रॉय भी किया जा सकता है, नष्ट भी किया जा सकता है। ये कुछ स्पेशल पावर होती है। इस एक्ट का एक सेक्शन सिक्स है, सेक्शन छः है, उस सेक्शन के तहत केंद्र सरकार है ना उसकी अनुमति जरूर लेनी, इस प्रकार की कोई कार्रवाई करनी है उससे केंद्र, उससे पूर्व केंद्र सरकार की अनुमति जरूर लेनी है, हाँ, कि और किसी की जरूरत लेनी नहीं है आपको पास, लेकिन केंद्र सरकार की अनुमति जरूर है। इस प्रकार की कार्रवाई करने से पहले केंद्र सरकार की अनुमति जरूर लेना है। अब इस अधिनियम के संबंधित कुछ विवाद भी चलते हैं। ये तो हमने देख लिया कि ये आसपा कब लागू किया गया था, क्या क्या स्पेशल पावर मिलती है, कौन कौन से राज्यों में लागू किया गया, बट इससे संबंधित कुछ विवाद भी। विवाद क्या है, ये जो है ना ये निरंकुश शक्तियाँ दे देता है, आर्म्ड फोर्सेस को निरंकुश शक्तियाँ दे देता है। इसके द्वारा जो आर्म्ड फोर्सेस होती है वो कुछ भी एक्शन ले लेती है। ये जो ह्यूमन राइट है, अपना हमारे जो मानवाधिकार है उसके खिलाफ, मानवाधिकार क्या कहता है, किसी को आप ऐसे थोड़े अरेस्ट कर सकते हो, ऐसे थोड़ी शूट कर सकते हो, बट इस अधिनियम के द्वारा मानवाधिकार का उल्लंघन होता है। साथ ही साथ में एक जीवन रेड्डी समिति बनाई गई थी, इस समिति ने भी रिकमेंडेशन दी थी, सिफारिश की थी कि जो ये अधिनियम है इसे खारिज कर दिया जाना चाहिए कि इसके जो प्रावधान है काफ़ी टफ प्रावधान है, स्ट्रिक्ट प्रावधान है। ये ब्रिटिश काल का एक्ट है और ये जो बनाया गया था वो भारतीयों को दबाने के लिए बनाया गया था। तो अब तो ब्रिटिश रूल चला गया है, तो इस प्रकार के जो अधिनियम है उनको खारिज कर दिया जाना चाहिए। इसके बाद में जो एआरसी बनी थी, सेकंड एआरसी आई थी, ठीक है, उसने उन्होंने भी रिपोर्ट दी थी, उन्होंने भी बताया था कि आसपा को अब खारिज कर दिया जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का कोई जजमेंट वगैरह है क्या आसपा पर? अगर इस प्रकार का विवाद चल रहा है, इस प्रकार फंडामेंटल राइट का उल्लंघन होता है, ह्यूमन राइट का उल्लंघन होता है, तो हमारे सुप्रीम कोर्ट ने कुछ तो एक्शन लिया होगा। तो सुप्रीम कोर्ट में जब एक बार मामला गया था तो हमारे सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा कहा गया था कि आसपा है, इसको भारत की सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी को बनाए रखने के लिए आसपा को बरकरार रखा जाना चाहिए। इसके कुछ प्रावधान है उसमें सुधार किए जा सकते हैं, बट आस, आसपा को नल एंड वॉइड नहीं किया, किया जा सकता घोषित। ये सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था आसपास से संबंधित। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है आईसीजीएस समुद्र पहरेदार के बारे में। तो आईसीजीएस समुद्री पहरेदार क्या है, तो इसको नाम रट लो पहले, आईसीजीएस समुद्री पहरेदार है क्या। देखो न्यूज़ तो कुछ खास महत्वपूर्ण है नहीं, बट ये न्यूज़ के लिए ये देख लो कि ये भारत का पहला न्यूज़ में क्यों है, इसे लॉन्च किया गया है इसलिए न्यूज़ में। तो न्यूज़ खास महत्वपूर्ण है नहीं, आपको न्यूज़ पे फोकस करना नहीं, आप इसके बारे में देख लो। इसके बारे में क्या है, ये भारत का दूसरा, देखो दूसरा, पहला दूसरा था, मतलब आप ये चीज़ ध्यान रखना, ये भारत का दूसरा यानी कि second specialised pollution control vessel है। ये भारत का दूसरा स्पेशलाइज्ड पॉल्यूशन कंट्रोल वेसल है। तो पहला वेसल कौन सा था पॉल्यूशन कंट्रोल के लिए? पहला था आईसीजीएस समुद्री प्रहरी। ये भारत का, मतलब हम बात करें आईसीजीएस समुद्री पहरेदार, और एक था आईसीजीएस समुद्री प्रहरी, ये दोनों अलग अलग है। आईसीजीएस समुद्री प्रहरी था वो भारत का पहला स्पेशलाइज्ड पॉल्यूशन कंट्रोल वेसल था। स्पेशलाइज्ड पॉल्यूशन कंट्रोल वेसल क्या होता है? जो स्पेशल पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए, प्रदूषण को कंट्रोल करने के लिए विशेष रूप से बनाए जाते हैं, ऐसे वेसल को स्पेशलाइज्ड पॉल्यूशन कंट्रोल वेसल कहा जाता है। तो पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए, प्रदूषण को कंट्रोल करने के लिए पहला वेसल कौन सा था? वो था आईसीजीएस समुद्र प्रहरी। और अभी हम बात करें आईसीजीएस समुद्री पहरेदार, ये भारत का दूसरा, भारतीय जो कोस्ट गार्ड है, इंडियन कोस्ट गार्ड है, उसका दूसरा स्पेशलाइज्ड पॉल्यूशन कंट्रोल वेसल है। तो ये चीज़ समझ में आ जाना, पहला ये नहीं है, ये दूसरा है। पहला था आईसीजीएस समुद्र प्रहरी, प्रहरी पहला था, पहरेदार दूसरा है। ये चीज़ समझ में आ गई। इसके बाद में इसे डेवलप किसने किया है? इसे डेवलप किया है एक कंपनी थी सूरत की जिसका नाम था बी ए बी जी शिपयार्ड। क्या इस कंपनी का नाम याद रखना है? इस कंपनी का नाम याद रख सकते हो because की घुमाने के लिए यूपीएससी पूछ सकता है। तो ए बी जी शिपयार्ड सूरत की कंपनी, उसके द्वारा डेवलप किया गया है। ये पूर्णतः इंडिजिनसली, इंडिजिनसली यानी स्वदेशी, भारत में ही बनाया गया था। इंडिजिनियसली मतलब होता है स्वदेशी, तो ये भारत में ही बनाया गया है। तो A B G C B S C P R द्वारा इसे बनाया गया है, इंडिजिनसली है यानी कि भारत में ही बनाया गया है। कहाँ पर इसे लोकेट किया गया, तैनात किया गया है? इसे तैनात किया गया है विशाखापट्टनम ईस्ट कोर्ट है, यानी आंध्र प्रदेश में जो विशाखापट्टनम है वहां पर इसे तैनात किया गया है ईस्टर्न कोर्ट पर, कोस्ट पर। उद्देश्य क्या है इसका, एम क्या है इसका? एम है वही है, मैरीटाइम पॉल्यूशन की क्षमता जो होती है उसे विकसित करना फिलीपींस के साथ में, क्योंकि ट्रायल है वो फिलीपींस के साथ में हो रहा है तो बायलैटरल संबंध है उसे मजबूत करेगा, आसियान के साथ जो हमारे संबंध है उसे मजबूत करने का ये काम करेगा। और ये किस किस के देशों के साथ में अभी इसको साथ तैनात किया जाएगा या जो ड्रिल होगी वो होगी फिलीपींस है, वियतनाम है, ब्रुनई है, इनके साथ में इसकी ड्रिलिंग होगी, मतलब उन देशों के साथ में जाएगा और तैनात किया जाएगा वहाँ पर इनके कोस्ट पर। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था आईसीजीएस समुद्र पहरेदार के बारे में। क्या चीज़ याद रखनी है आईसीजीएस समुद्र पहरेदार से संबंधित? ये भारतीय कोस्ट गार्ड का दूसरा स्पेशलाइज्ड पॉल्यूशन कंट्रोल विसल है। पहला कौन सा था? आईसीजीएस समुद्र पहरेदार। इंडिजिनस लिए माने भारत में डेवलप किया गया है। किसने बनाया इसको? एबीजी शिपयार्ड सूरत के द्वारा इसे बनाया गया। कहाँ पर तैनात किया गया? विशाखापट्टनम ईस्टर्न कोर्ट पर इसे तैनात किया गया है। बस यही चीज़ ध्यान रखना, उद्देश्य वगैरह तो आपको याद रह ही जाएगा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो है national assessment and accreditation council NAAC के बारे में, एन ए ए सी के बारे में है। नेशनल असेसमेंट एक्रेडिटेशन काउंसिल के बारे में, नाक के बारे में। तो सबसे पहले न्यूज़ में, न्यूज़ खास महत्वपूर्ण है नहीं, उसके बारे में पढ़ना नहीं है। न्यूज़ महत्वपूर्ण क्यों नहीं? न्यूज़ वह महत्वपूर्ण होती है जो या तो मेंस में काम आती हो या या प्रीलिम में काम आती है। ऐसी न्यूज़ को तो आपको देखना नहीं। जो न्यूज़ इन दोनों में काम नहीं आ रही उसको छोड़ देना है, फिर देखना है कि जो चीज़ काम क्या आने वाली है। हमको तो वही जो काम काम की चीज़ें पढ़नी है, ठीक है, फालतू चीज़ों में पढ़ना नहीं है। तो काम की चीज़ क्या है देख लेते हैं नाक के बारे में। नाक है क्या? हायर एजुकेशन सिस्टम इंस्टीट्यूट होते हैं ना, हायर एजुकेशन उच्च शिक्षण संस्थान होते हैं, जो उच्च शिक्षण संस्थान होते हैं उनको मान्यता और मूल्यांकन करने के लिए ये काम करती है। ये हम नाक के बारे में बात करें, एन ए ए सी के बारे में। ये क्या करते हैं, भारत में जो उच्च शिक्षण संस्थान होते हैं, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट होते हैं, उनको मान्यता देती है, साथ ही साथ में उनका मूल्यांकन कर सकती है कि वे किस प्रकार से वो काम कर रहे हैं, काम नहीं कर रहे हैं, उनका मूल्यांकन करने का काम कर रहे हैं। ये एक ऑटोनोमस, ऑटोनोमस यानी स्वायत्त संस्था है। ऑटोनोमस संस्था वो होती है, स्वायत्त संस्था वो होती है जिस पर किसी बाहरी संस्था का इंटरफेयर नहीं हो। तो ये एक ऑटोनोमस बॉडी है या ऑटोनोमस संस्था है या स्वायत्त संस्था है। फंड कौन देता है इसे? फंड देता है यूजीसी। फंड मतलब वित्त, फंड तो समझ ही गए होंगे। तो इसे फंड दिया जाता है, पैसे दिए जाते हैं वो यूजीसी द्वारा दिए जाते हैं। ये चीज़ आप याद रखना, यूजीसी द्वारा इसे फंड दिए जाते हैं। अब 1986, 1986 की नेशनल एजुकेशन पॉलिसी थी, उसके द्वारा इसे बनाया गया था। 1986 में एजुकेशन पॉलिसी आई थी, उसने कुछ सिफारिशें दी थी, उसके थ्रू नेशनल जो बात करें ना असेसमेंट एक्रेडिटेशन काउंसिल नाक, उसको स्थापित किया गया था। और ये काम क्या करती, हायर जो एजुकेशन इंस्टीट्यूट होते हैं, उच्च शिक्षण संस्थान होते हैं, उनको मान्यता मूल्यांकन देती है। यूजीसी द्वारा फंड मिलता है।
और एक ऑटोनोमस बॉडी है और 1986 की एजुकेशन पॉलिसी के द्वारा इसे बनाया गया था। हेडक्वार्टर कहाँ है, इसका मुख्यालय क्या है, कहाँ पर है मुख्यालय इसका? बेंगलोर में। मैंडेट यानी काम क्या करती, काम वही हायर एजुकेशन जो सिस्टम होती है उसकी क्वालिटी को मेंटेन करता है। उच्च शिक्षण संस्थान होते हैं उसकी जो एजुकेशन यानी शिक्षा की जो गुणवत्ता है उसको मेंटेन करती है, किस प्रकार के वो गुणवत्ता है, उसे किस प्रकार से बरकरार रखा जाए, क्या कमियां है, उन सब के बारे में काम करती है। साथ ही साथ में वो ए प्लस प्लस टू सी तक इन्हें जो रेटिंग देती है, मतलब रेटिंग किस किस, या तो ए प्लस प्लस सबसे अच्छी जो शिक्षण संस्था हो गई उसे ए प्लस प्लस की रेटिंग देगी और जो खराब होगी उसको सी की रेटिंग देगी। डी रेटिंग इसमें नहीं आती, अगर किसी संस्था को डी की रेटिंग दी गई है तो वो इसकी कैटेगरी से बाहर है, वो इस कैटेगरी में शामिल नहीं है। इसके लिए कुछ मापदंड भी अपनाती है। क्या क्या मापदंड अपनाती है? पहले तो सर्क्यूलर देख लेती है, वहाँ पर टीचिंग किस प्रकार से होती है, लर्निंग किस प्रकार से होती है, वो उस चीज़ को देख लेती है, रिसर्च की जा रही कि नहीं करी जा रही है, कंसल्टेंसी की जा रही कि नहीं करी जा रही है, ये सारी चीज़ देखती है। इंफ्रास्ट्रक्चर किस प्रकार का है, स्टूडेंट को जो सपोर्ट है, समर्थन किया जाता है वो किया जाता है नहीं किया जाता है, प्रोग्रेस करती है कि नहीं करती है, गवर्नेंस किस प्रकार का है, इनोवेशन होता है कि नहीं होता है, इन सब चीज़ों को फोकस करके ये रेटिंग देने का काम करती है। अब इसके कंपोजिशन के बारे में बात करें, कंपोजिशन का मतलब होता है इसमें कौन कौन काम करता है, इसके पूरे जो आवरण होता है उसके बारे में बात करें तो इसमें एक जनरल काउंसिल होती है, एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल होती है। इन दोनों के माध्यम से ये काम करती है। एक सम्मान्य समिति होती है, एक कार्यकारी समिति, इन दोनों के थ्रू ये काम करती है। अध्यक्ष कौन होते हैं? यूजीसी के जो प्रेसिडेंट होते हैं ना, वो इसके अध्यक्ष होते हैं। बार बार यूजीसी का जिक्र हो रहा है तो इसके बारे में भी देख लेते हैं। यूजीसी यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, ये है यूजीसी की full form, university grant commission. इसकी स्थापना हुई थी 1956 में, 1956 में इसकी स्थापना हुई थी। ये एक वैधानिक संस्था है, यानी कि स्टेचरी बोर्ड है। वैधानिक बोर्ड होता है जो कि कानून के द्वारा बनाया गया हो, एक्ट के द्वारा बनाया गया वो वैधानिक बोर्ड कहलाता है। ये यूजीसी क्या काम करता है? ये भी जो उच्च शिक्षण संस्थान होते हैं, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट होते हैं, उनको स्टैंडर्ड सेट करता है, उनके लिए उनके कोऑर्डिनेट करता है, उनको मैनेजमेंट करता है, उनके लिए रूल बनाता है कि वो किस प्रकार से काम करेंगे, किस प्रकार से काम नहीं करेंगे। इन सब जो काम है वो यूजीसी द्वारा किया जाता है। पहले तो ये तीन यूनिवर्सिटी की देखरेख करता था, बाद में जो भारत की जितनी भी यूनिवर्सिटी है उनके बारे में देख रेख करने का काम है। जो भारत के जितने विश्वविद्यालय हैं उनको देख रेख करने का काम यूजीसी का है। 1948 में एक राधाकृष्ण, एस राधाकृष्ण की अध्यक्षता में इसका पुनः गठन किया। पहले तो गठन किया गया था 1948 से पहले का बना हुआ, आज की बात नहीं है, पहले जो हमारे आज़ादी से पहले से बनाया गया था, लेकिन 1948 में एस राधाकृष्ण जी थी, उनकी अध्यक्षता में इसका वापस गठन किया गया और ये सही रूप से काम करने लगा। और 1956 के बारे में बात करें तो उसके बाद में तो ये एक स्टेचुरी बॉडी भी बना दिया गया था। कार्य क्या करता है, वही जो विश्वविद्यालय होते हैं, यूनिवर्सिटीज होती है, उनको मान्यता देता है, ग्रांट्स देता है, और ग्रांट से उनका सही यूज होता है नहीं होता उन सब के बारे में देखता है। फिर स्कॉलरशिप वगैरह देनी होती है वो सब देने का काम करता है, नियम बनाता है, ये सारी चीज़ें हैं वो यूजीसी के द्वारा की जाती है। तो ये हमारा जो आर्टिकल था वो यूजीसी के बारे में देखा, नाक के बारे में देखा। नाक है वो यूजीसी के अंतर्गत ही आती है, ये भी उच्च शिक्षण संस्था को देखती है, बट यूजीसी है वो उच्च शिक्षण संस्था को देखती है, उसके अलावा नाक के काम को भी देखने का काम करती है। नाक है वो खाली जो शिक्षण संस्था होते हैं उनको रेटिंग देने का काम करती है, उनकी गुणवत्ता देखती है, ये सारे काम देखती है यूजीसी।
तो इन दोनों के बारे में देख लिया। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। अगला जो हमारा आर्टिकल है वो नेशनल पॉलिटिक्स पार्टी से संबंधित, जो राष्ट्रीय स्तर की पॉलिटिकल पार्टी होती है उससे संबंधित है। ये आर्टिकल न्यूज़ में क्यों था? किसी पार्टी का कहना है कि हमारे जो मान्यता है वो चली जाएगी, उससे संबंधित कोई न्यूज़ थी तो न्यूज़ महत्वपूर्ण है नहीं, छोड़ देंगे इसको बारे में। अब हम बात कर लेते हैं जो नेशनल पॉलिटिक्स पार्टी होती है वो कौन सी कौन सी, जो राष्ट्रीय स्तर पर पार्टी होती है ना, है ना, वो कौन सी पार्टी होती है, तो किस पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी कहा जाता है, किस पार्टी को क्षेत्रीय पार्टी कहा जाता है और किस पार्टी को लोकल पार्टी कहा जाता है। तो इसका फायदा क्या था, इस सब के बारे में देखेंगे। नेशनल पार्टी की बात करें, राष्ट्रीय पार्टी की, यानी राष्ट्रीय दल की, तो उसकी जो प्रेजेंस है, उसकी उपस्थिति है पूरे राष्ट्र में होगी, पूरे राष्ट्र में, जैसे बीजेपी है, कांग्रेस है, इनके हर राज्य में आपको उपस्थिति देखी जाएगी, तो इन्हें नेशनल पार्टी, पार्टी कहा जाता है। ये कोई पार्टी बड़ी भी होती है जैसे बीजेपी कांग्रेस, कोई छोटी पार्टी भी राष्ट्रीय पार्टी हो सकती है, जैसे कि आम आदमी पार्टी वो छोटी है तो वो एक राष्ट्रीय पार्टी हो सकती है, ठीक है। जैसे एनसीपी है छोटी पार्टी, तो उसे भी राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल सकता है। अब किसी भी पार्टी को ये दर्जा मिल भी सकता है राष्ट्रीय पार्टी का, और उसे छीन भी लिया जा सकता है। कैसे मिल सकता है, कैसे छीन लिया जाता है, ये इलेक्शन कमीशन के द्वारा कुछ नियम बना दिए गए हैं, कुछ क्राइटेरिया है, उसको फुलफिल करती है तो वो नेशनल पार्टी बन जाती है, अगर वो फुलफिल नहीं करती है तो नेशनल पार्टी का दर्जा है वो खो बैठती है। तो उसके अकॉर्डिंग कुछ नियम बनाए गए। तो किस एक्ट के थ्रू ये सारे नियम वगैरह बनाए गए, इसके लिए एक तो people representation of people act है। तो आपको याद रखना है कि किसी पार्टी को अगर राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया जाना है या नहीं दिया जाना है, इसके लिए कोई प्रावधान है तो कौन से प्रावधान है, और भारत की जो एक्ट है मतलब उसमें एक्ट में क्या क्या प्रावधान है। तो बात करें एक तो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट है जो 1951 में, उसमें भी कुछ प्रावधान दिए गए। इसके बाद में जो इलेक्शन सिंबल जो एक्ट है ना 1968 का, उसमें ज़्यादातर प्रावधान दिए गए। तो जो हम बात करें राष्ट्रीय पार्टी का, जो बात करें नेशनल दल की बात करते हैं, तो उसके जो प्रावधान है वो दिए गए, इलेक्शन सिंबल जो ऑर्डर है उसमें सारे प्रावधान दिए गए हैं। तो इस ऑर्डर के अकॉर्डिंग कुछ जो क्राइटेरिया उसको फुलफिल करके किसी दल को राष्ट्रीय दल घोषित किया जाता है। तो ये कौन कौन सी कंडीशन है, इसको फुलफिल किया करके किसी भी दल को राष्ट्रीय दल घोषित किया जाता है। इसके लिए चार शर्तें, कौन कौन सी चार शर्तें? पहला शर्त है किसी भी पार्टी को चार या चार से अधिक राज्यों में छह परसेंट है वैलिड वोट मिले हो। पहली कंडीशन क्या है, किसी भी राजनीतिक दल को छः, चार या चार से ज़्यादा राज्य में, या तो चार राज्य या चार से ज़्यादा, जैसे राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, इन चार या चार से ज़्यादा राज्यों में उसको छः प्रतिशत वोट मिले हो। जो अभी इलेक्शन हुए लोकसभा के, मतलब इलेक्शन होने वाले हैं, इस लोकसभा के इलेक्शन में चार राज्यों में उसको छः परसेंट से ज़्यादा वोट मिल जाते हैं तो वो नेशनल पार्टी घोषित की जाएगी। इसके अलावा चार राज्यों में उसको चार सीटें भी जीतनी है, ऐसा नहीं कि ओनली छः परसेंट वोट ही मिल गए, चार सीटें भी जीतनी है। तो चार या चार से ज़्यादा राज्यों में अगर किसी पार्टी को छः परसेंट वोट मिल जाए या फिर उसको चार सीटें भी मिल जाए, मतलब छः परसेंट वोट भी मिलना जरूरी है, साथ ही साथ में उसको चार सीटें भी मिलनी है, ये टर्म्स एंड कंडीशन पूरी कर देता है तो वो राष्ट्र पार्टी बन जाएगी। इसके अलावा चार या चार से अधिक राज्यों में वो राज्य दल का दर्जा प्राप्त कर ले।
जैसे कोई दल है, मान लो कि आम आदमी पार्टी, उसने दिल्ली में राज्य दल का दर्जा प्राप्त कर लिया, राजस्थान में राज्य दल का दल दर्जा प्राप्त कर लिया, पंजाब में प्राप्त कर लिया, हरियाणा में प्राप्त कर लिया, तो उसे नेशनल पार्टी घोषित किया जा सकता है, क्योंकि राज्य चार राज्य के दलों का उसने राज्य दल का दर्जा प्राप्त कर लिया तो उसे पॉलिटिकल पार्टी, जो नेशनल पॉलिटिकल पार्टी, वो घोषित कर दिया जा सकता है। पहली कंडीशन है चार या चार से अधिक राज्यों में छः प्रतिशत वोट लेने हैं, साथ ही साथ में उसको चार सीटें भी चाहिए, ठीक है, छः प्रतिशत वोट प्लस चार सीटें। दूसरी कंडीशन क्या है, चार राज्यों में उसको राज्य स्तरीय दल दल है उसका दर्जा प्राप्त करना है। तीसरी कंडीशन क्या है, तीसरी यह कंडीशन है कि तीन राज्यों में लोकसभा के चुनाव में दो प्रतिशत सीटें लेनी है। क्या कंडीशन है तीसरी, तीन राज्य है, जैसे अभी लोकसभा के चुनाव होंगे उसमें कोई भी तीन राज्य, मान लो गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, इन तीन राज्यों में जितनी भी सीटें हैं, गुजरात में छब्बीस है, महाराष्ट्र मध्य प्रदेश में अलग अलग सीटें, इनमें जितनी भी टोटल सीटें उनके दो परसेंट अगर सीटें कोई पॉलिटिकल पॉलिटिकल पार्टी या राजनीतिक दल प्राप्त कर लेता है तो उस दल को राष्ट्रीय दल घोषित किया जा सकता है। पहली हमने देखी छः परसेंट वैलिड वोट प्लस चार सीटें। दूसरी कंडीशन देखी चार राज्यों में राज्य दल का मान्यता प्राप्त कर लो। तीसरी कंडीशन है तीन राज्यों में लोकसभा के चुनाव में दो परसेंट सीटें प्राप्त कर लो। ये तीन अगर कंडीशन आप पूरी कर लेते हो तो आपको मतलब जो भी पार्टी आपकी उसे राज्य स्तर का दल घोषित किया जा सकता है। ये तो मतलब राष्ट्रीय स्तर का दल घोषित किया जा सकता है। तीन शर्तें याद रखना, कौन कौन सी तीन शर्तें हैं? पहली शर्त है, पहली शर्त क्या थी, छह परसेंट वोट लो और चार सीटें ले आओ, छह परसेंट वोट प्लस चार सीटें ले आओ, आप है ना घोषित हो जाओगे क्या, राष्ट्रीय दल। और छह परसेंट वोट कहाँ लाने, चार या चार से ज़्यादा राज्यों में लाने। पहली शर्त आपने पूरी कर ली। या फिर क्या करना, चार या चार से ज़्यादा राज्यों में आप राज्य स्तरीय दल घोषित करवा लो। अब राज्य स्तरीय दल घोषित किया, उसके बाद में बाद में बाद में देखेंगे हम किस प्रकार से राज्य स्तरीय दल घोषित होता है। तो ये कर लिया तो भी आपको सीटें मिल गई, मतलब आप राज्य राष्ट्रीय स्तरीय दल घोषित हो गए। फिर इसके बाद में तीन राज्यों में कम से कम आपको दो परसेंट सीटें प्राप्त करनी, तो आप राष्ट्रीय स्तर का वो घोषित हो जाओगे कि हम राष्ट्रीय स्तर की पार्टी हैं। अब बात कर लेते हैं राज्य स्तर की पार्टी कैसे घोषित होगी। इसके लिए कुछ और कंडीशन है। इसके लिए क्या कंडीशन है, पहले तो जिस राज्य में चुनाव हो रहे हैं, जैसे कि दिल्ली में, सॉरी पंजाब में भी चुनाव हो रहे हैं, ठीक है जी, पंजाब में उसने छः परसेंट अगर वैलिड वोट प्राप्त कर लिए है, साथ ही में उसको दो सीटें मिल गई है, पहली कंडीशन पूरी हुई तो आप बन सकते हो पंजाब के राज्य स्तरीय पार्टी घोषित हो सकते हो। दूसरी शर्त ये है, अगर तमिलनाडु एक राज्य है, तमिलनाडु में किसी पॉलिटिकल पार्टी ने अगर छः परसेंट वोट ले लिए, साथ ही साथ में एक सीट जीत ली, तमिलनाडु में चुनाव हुए, वहाँ पर लोकसभा के चुनाव हुए थे, तो वहाँ पर लोकसभा के चुनाव में उसने छः परसेंट वोट ले लिए, एक सीट जीत ली, तो वहाँ की वो राज्य स्तरीय दल की मान्यता उसे प्राप्त हो जाएगी। इसके अलावा तीसरी कंडीशन क्या है, उसको तीन परसेंट वोट मिल जाए कम से कम, राज्य की जो विधानसभा है उसमें कम से कम तीन परसेंट वोट मिल जाए और तीन सीटें मिल जाए तो भी वो राज्य स्तर का दल घोषित हो सकता है। चौथी कंडीशन क्या है, जितने भी लोकसभा सीटें होती हैं उसमें आठ परसेंट वोट मिल जाए। राज्य स्तरीय दल के लिए चार शर्तें हैं। पहली शर्त क्या है, छः परसेंट वोट प्लस दो सीटें, छः परसेंट वोट प्लस दो सीटें। बात कहाँ पर हो रही है, बात राज्य विधानसभा की हो रही है। विधानसभा के चुनावों में जो राज्य के चुनाव होते हैं, एमएलए के चुनाव होते हैं, एमएलए के चुनावों में छः परसेंट वोट ले आओ प्लस दो सीटें ले आओ। छः परसेंट वोट लाने एमएलए के चुनावों में, दो एमएलए की सीटें लानी है, आपकी राज्य स्तरीय पार्टी बन जाएगी। दूसरी कंडीशन क्या है, बात कर रहे हैं राज्य चुनाव के लिए और बात कर रहे हैं राज्य स्तरीय पार्टी घोषित होने के लिए। दूसरी शर्त है उसके लिए लोकसभा के चुनाव राज्य में अलग अलग होती है, हर राज्य में लोकसभा की सीटें होती हैं। तो लोकसभा के चुनावों में किसी एक राज्य में से छः परसेंट वोट ले आओ, साथ में एक सीटें ले आओ। जैसे राजस्थान में लोकसभा की पच्चीस सीटें हैं, अगर कोई पार्टी उसे राजस्थान में छः परसेंट वोट मिल गए, एक एक सीट जीत गई वो, तो वो घोषित हो जाएगी राज्य स्तर की पार्टी। ये तो दूसरी शर्त है। तीसरी क्या है, अब विधानसभा यानी कि एमएलए के चुनाव हो रहे हैं, एमएलए के चुनाव में आपको तीन परसेंट वोट होने हैं। गुजरात में एमएलए के चुनाव हो रहे थे, उसमें मैंने तीन परसेंट वोट ले लिए, साथ ही साथ में मैंने तीन सीटें जीत ली, तो भी मैं राज्य स्तरीय पार्टी घोषित हो सकता हूँ, मेरी पार्टी घोषित घोषित हो सकती है। चौथी शर्त क्या है, लोकसभा के जितने भी चुनाव हो रहे हैं, कहीं भी, भी हो रही है, मुझे आठ परसेंट वोट मिल जाए तो भी मैं घोषित हो सकता हूँ, मेरी पार्टी घोषित होती है। तो ये हमने देखी चार शर्तें। लोकसभा मतलब राष्ट्रीय स्तरीय पार्टी के लिए तीन शर्तें हैं और जो राज्य स्तर की पार्टी उसके लिए चार शर्तें हैं। राष्ट्रीय स्तर के लिए कौन कौन सी है, किसी भी राज्य में छः परसेंट वैलिड वोट, चार लोकसभा की सीटें, पहली कंडीशन। चार या चार से ज़्यादा राज्यों में राज्य स्तर की पार्टी घोषित करवा दो, और या फिर तीन राज्यों में कम से कम आपको दो परसेंट सीटें मिल जाती है तो भी घोषित हो जाओ। ये राष्ट्रीय स्तर के लिए थे। राज्य स्तर के लिए हमने देखे थे छः परसेंट वैलिड वोट प्लस दो सीटें, फिर लोकसभा के चुनाव में कम से कम छः परसेंट वोट प्लस एक सीटें, या फिर विधानसभा के वोटों में तीन परसेंट जो सीटें मिल जाए, या फिर राज्य स्तर के जो वोट होते हैं, मतलब राज्य में जो लोकसभा के वोट होते हैं उसमें आठ परसेंट वोट मिल जाए। ये सारी कंडीशन देख ली, तो इसे रट लेना। कभी भी यूपीएससी पूछेगा, नंबर ऊपर बड़ा चढ़ा के पूछेगा, कंफ्यूज हो जाओगे। अब इसका फायदा क्या होगा, कोई भी पार्टी राज्य स्तर की या राष्ट्रीय स्तर की बन जाती है, उसका फायदा क्या होता है? बहुत ज़्यादा फायदा होता है। जैसे कि वो उसके चालीस स्टार प्रचारक है। स्टार प्रचारक क्या होते हैं? स्टार प्रचारक वो जैसे मोदी जी स्टार प्रचारक है, वो उसे मतलब स्टार कैंपेनर कहा जाएगा। वो अपनी जाके कैंपेनिंग करेंगे तो उनके ऊपर जो खर्चे की लिमिट नहीं होती, तो ये फ़ायदा मिल सकता है। उनको अपना हेडक्वार्टर बनाने के लिए ज़मीन मिल जाती है, ठीक है जी। उनको नेशनल सिंबल मिल जाता है पूरे राज्य में, राष्ट्र में लड़ने के लिए। जैसे बीजेपी के पास कमल है, कांग्रेस के पास में हाथ है, आम आदमी पार्टी के पास में झाड़ू है, वैसा सिंबल मिल जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा इसमें बेनिफिट मिलते हैं। उनको रेडियो पे बोलने के लिए, टेलीविज़न पे बोलने के लिए वो सारे फ़ायदे मिल जाते हैं। फ्री मतदाता सूची मिल जाती है, किसी भी देश राज्य में किसी भी देश से उम्मीदवार को उतारने की प्राप्त वो लिमिट मिल जाती है। तो ये सारे फ़ायदे हैं, इसके बारे में हमने देख लिया। नेक्स्ट जो आर्टिकल है हमारा वो आईएमओ के बारे में, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन। ये न्यूज़ में क्यों था? न्यूज़ तो फिर से इंपॉर्टेंट है नहीं, इसमें पढ़ना नहीं है। स्थापना के बारे में बात करें आईएमओ की, आईएमओ की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी। यूएन की एक बॉडी है, हेडक्वार्टर इसका ग्रांड स्कोनोविक्स में इसका हेडक्वार्टर है। क्या क्या चीज़ें याद रखनी, उन्नीस सौ इक्यावन में स्थापना हुई थी, यूएन की बॉडी है। हेडक्वार्टर कहाँ है? ग्वान स्कोनोक्स में इसका हेडक्वार्टर है। मेंबर कितने हैं? एक सौ पिचहत्तर इसके मेंबर है। इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य वही है कि माइग्रेशन संबंधी जो भी प्रॉब्लम है उसको डील करना। उन्नीस सौ निन्यानवे में यूएन की एक ऑब्जर्वर स्टेटस प्राप्त हो गया। यूएन में एक ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर का मतलब होता है पर्यवेक्षक, नजर रखने का इसे स्टेटस प्राप्त हुआ। यूएन में जाके ये नजर रख सकता है। काम क्या करेगा? माइग्रेशन से संबंधित जो भी प्रॉब्लम है उसको देखने का काम करेगा, माइग्रेशन को रेगुलेट करेगा। अगर किसी देश में जबरदस्ती माइग्रेशन किया जा रहा है तो उसे रोकने का काम ही करेगा। रिपोर्ट कौन कौन सी जारी करता है? ये वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट जारी करने का काम करता है। और न्यू प्लान क्या है? माइग्रेशन संबंधित जो भी मार्ग वगैरह है उसको सही से बनाना, सही मैनेज करने का काम करना है। क्या क्या चीज़ें याद रखनी? स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में यूएन का एक बॉडी है, तो कहाँ यूएन का एक बॉडी है। यूएन में इसको पर्यवेक्षक या ऑब्जर्वर का स्टेटस प्राप्त हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। सदस्य कितने? एक सौ पिचहत्तर इसके सदस्य है। काम क्या करता है? माइग्रेशन से संबंधित मुद्दों का काम करता है। और रिपोर्ट इसकी जरूर याद रखना है, वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट इसके द्वारा जारी की जाता है। फोर्स माइग्रेशन को कंट्रोल करने का काम करता है। तो ये पूरा आर्टिकल था आईएमओ से संबंधित। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो ब्लैक कार्बन से संबंधित है। ब्लैक कार्बन क्या होता है? आप जब चूल्हे पर रोटियां वगैरह बनाते हो तो उसका जो धुआं ऊपर से निकलता है वो होता है ब्लैक कार्बन, ऊपर जाके जम जाता है, ये ब्लैक कार्बन होता है। तो न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ थोड़ी इंपॉर्टेंट इसलिए है कि इसका यूज़ कर सकते हो। उज्ज्वला जो स्कीम है ना, इसके थ्रू जो ब्लैक कार्बन का जो एमिशन है वो कम हुआ, इसलिए न्यूज़ में। तो अभी एक रिपोर्ट आई उसके अकॉर्डिंग उज्ज्वला स्कीम के माध्यम से ब्लैक जो एमिशन होता है, ब्लैक कार्बन का एमिशन, उसमें कमी देखने की मिली है। ये देखा, ये न्यूज़ थी। अब हम बात करते हैं ब्लैक कार्बन के बारे में। ब्लैक कार्बन एक बायोमास या जो फॉसिल फ्यूल होते हैं वो अगर पूरी तरह से नहीं जलते हैं, जो फॉसिल फ्यूल्स वगैरह जो होते हैं पूरी तरह से अगर नहीं जलते हैं तो उनके थ्रू क्या बन जाता है? ब्लैक कार्बन बन जाता है। अब ब्लैक कार्बन क्या होता है? ये एमिटेड हो जाता है, उत्सर्जित होता है, बस इसके नुकसान बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि इसमें ग्लोबल वार्मिंग होती है। ये ग्लोबल वार्मिंग है ना, कार्बन डाइऑक्साइड उसके से भी ज़्यादा करता है, कार्बन डाइऑक्साइड से भी कहीं गुना ज़्यादा ये ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, क्योंकि इसका एमिशन होने के बाद में ये नष्ट होता नहीं, ऊपर जमा हुआ रहता है। और इसमें होता है एनर्जी होती है, लाइट होती है, उसको ऑब्जर्व करने की पावर होती है। सूर्य की किरणें इस पर टकराएगी, उसे ऑब्जर्व करेगा और तो ऑब्जर्व करेगा तो गर्मी बढ़ेगी। तो ये है ना एक प्रकार की ग्रीन हाउस गैस बनाने का काम करेगा, ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाने का काम करेगा, क्योंकि इसमें लाइट को ऑब्जर्व करने की पावर ज़्यादा है। तो ये इसलिए इसके नुकसान भी बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड भी ज़्यादा नुकसानदायक है, इसलिए इसे कम करने के लिए गवर्नमेंट अलग अलग स्कीम लेके आ रही है, जैसे उज्ज्वला स्कीम लेके आएगी। उज्ज्वला स्कीम के बारे में बात करें तो इसमें क्या हुआ था, मुफ्त में एलजीपी जो एलपीजी सिलेंडर होते थे, लिक्विड पेट्रोलियम गैस है, उसके सिलेंडर दिए गए थे। पहले पहली बार दो हज़ार सोलह में से लॉन्च किया गया था, तो फ्री में सिलेंडर दिए गए थे। और बट इसका फ़ायदा भी काफ़ी देखने को मिला था। उस टाइम में जब लॉन्च किया गया था तो काफ़ी ज़्यादा लोगों ने इसे यूज़ किया था, लगभग आठ करोड़ फैमिली को ये सिलेंडर दिए गए थे। बट अभी देखा जा रहा है कि इसका यूज़ है ना, पच्चीस प्रतिशत फैमिली इसका यूज़ ही नहीं कर रही। क्यों नहीं कर रही? इसकी रेट बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए इसका यूज़ कम हो रहा है। तो इसका जो मेन पर्पज़ था वो सर्व हो नहीं रहा है।
ज़्यादा आधे से ज़्यादा लोग तो है ना वो अभी भी वही जो रोटियों रोटियाँ है वो लकड़ियों से बनाई जा रही है, तो उनके नुकसान है वो आज भी देखने को मिल रही है। ये जो उज्ज्वला स्कीम थी इसके लिए नोडल मिनिस्ट्री कौन सी थी? पेट्रोलियम एंड नेचुरल जो मिनिस्ट्री है, नेचुरल गैस मिनिस्ट्री, वो इसके लिए नोडल मिनिस्ट्री का काम करती थी। इसका उद्देश्य क्या था उज्ज्वला स्कीम का? बीपीएल फैमिली को एलपीजी गैस सिलेंडर प्रदान करना, ये उसका उद्देश्य था। 2016 में लॉन्च की गई थी और अभी तक है वो 8 करोड़ वो सिलेंडर दिए जा चुके हैं। तो ये उज्ज्वला स्कीम के बारे में क्या क्या उज्ज्वला के स्कीम के बारे में याद रखना है। उज्ज्वला स्कीम उद्देश्य क्या था? गरीब लोगों को एलपीजी सिलेंडर देना। स्टार्टिंग में फ्री में दिए गए थे, अब इसके पैसे लग रहे हैं। और इंफ्रास्ट्रक्चर भी डेवलप किया गया था, मुफ्त में जो गैस स्टोव है, एलपीजी सिलेंडर है वो दिए गए थे। मिनिस्ट्री कौन सी है? Petroleum and natural gas ministry है, वो इसके लिए यानी कि हिंदी मीडियम पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस में मंत्रालय है वो इसके लिए नोडल मिनिस्ट्री का काम करती है। एवं वही बीपीएल फैमिली उनको सिलेंडर देने का काम है। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था इससे संबंधित हो। तो आज की डिस्कशन में इतना ही था। नेक्स्ट इतना आर्टिकल है बस वो इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, सुप्रीम कोर्ट में बेल से संबंधित आर्टिकल है तो कुछ खास महत्वपूर्ण है नहीं, तो इसके बारे में नहीं देखेंगे। तो आज की डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much for discussion.